असलाम अलेक्रूम डियर स्टुडेंट्स कैसे हैं आप सब? I hope you are all good. I am your go-do teacher. Okay डियर स्टुडेंट्स, let's start our topic today. आज हम पढ़ेंगे जखीर इल्फाज और हरूफ तहजी. जी, हरूफ तहजी और जखीर इल्फाज. हरूफ तहजी क्या होते हैं? अलिफ से बढ़ेंगे तक जो हरूफ होते हैं, हरूफ तहजी कहा जाता है. और जखीर इल्फाज क्या होते हैं? उनके साथ उनसे बनने वाले इल्फाज को जखीर इल्फाज बोलते हैं. Now look at the whiteboard. Okay डियर स्टुडेंट्स, let's start. हम हरूफ और उनके जखीर इल्फाज का इस्तमाल पढ़ना शुरू करते हैं. Whiteboard को फोकस करेंगे साथ. अलिफ अनार पे बंदर पे पानी ते तित्ली पे टोपी से समर जी जूता चे चिरिया खे खर्भाग खे खर्भूजा दान द्रब दान तबाग जान जखीराग रे प्रुमाद अले पहाड से जंचीर ये यालाबाई से ये यालाबाई सीन सेर शीन शेर स्वार संदू ज्वार जईर तोएं तोटा जोएं जरूफ आई एनग गाई गुवाराग फे फवाराग काफ करम काफ किताब काफ किताब काफ किताब गाफ देन गाफ देन लाँ लीमू मी ओल मी मूल नून नर्स वाउ वकील वाउ वकील ते हिरन हमजा गाएं चोटिये बढ़िये इरका यह चोटिये बढ़िये यका फिडिये स्टुडेंट्स अब हमने वाइट पर हरूफ और जफीर इंफास की हरूफ दहजी और जफीर इंफास की आज हमने लर्णिंग कर लिये अब आपने बुक पेज नंबर किताब का सफ़ा नंबर चार और पांच घर में 3-4 पाइस की आपने रिडिंग करनी है और रिडिंग करने से पहले आपने उपर सबसे पहले क्या मेंचिन करना है आपने डेट मेंचिन करनी है जीन काफ काफ राइट करना है और इसके बाद आपने दिल राइट करना है और यह दोनों पेजिस के आपने राइट करना है ओके डियर स्टुडेंट्स फॉर और फाइफ पेज की त्री जू फॉर टाइम रेटिंग करने के बाद आपने यह जो एक्टिविटीस का गजमी दी गई है पेज नमबर सफ़ा नमबर छे पर कि आपने खुद से करनी है क्योंकि आपको अलीबे आ चुठी हुई है आप अच्छे जिर देख चुके हुए पढ़ चुके हुए कि अलीबे को कैसे सीफ में राइट करना है ठीक है डियर स्टुडेंट्स उसके इलावा आपने और काम भी करना है कि जब आपी हरूफ दीक रहे होंगे तो आप में जहन में सोचना है कि अलीब से अनार के इलावा और कौन से जखीरा इफाज है जिस अलीब अनार तो अलीब अंगूर अलीब अनानास ठीक है डियर स्टुडेंट्स ऐसी आपने बाकी सब अरूफ के जखीरा इक वास कुछ से सोचने है ओके डियर स्टुडेंट्स डू प्रॉफर एंड गूर फोर्मेशन अगूरिंग तो फोर्मेशन एक्टीक के रूफ यॉर्सल्फ स्टे ओम स्टेशेव अलाव प्रूज